आज हम चोकलेट मक केक बनाएंगे, बहुत ही शौप्ट और इजी तरीके से बनाएंगे और बहुत ही टैस्टी बनेगा, बहुत ही ज़्यादा फुला फुला, यह देखे कलर भी इसका कितना अच्छे से आया हैं, तो चलिए चोकलेट मक केक बनाना शुरू करते हैं, और संत हमेcket, टेबल स्पून मेंने कोк पावडर लिया है, आ हेखो टेबल स्पून, मैने सुगर पावडर लिया है, वह भी समें डाल देती हूं, हर्फ टीपून बेकिंग पावडर वह भी तेकी Namun डाल लेएं, और वह भी सुगार वाक्त्न बेकिंग कावडर म़ं, हमसी ऊसके से मिक्स करेंगे ये अब मैं इसमें वन टेबल स्पूं कंडेंस मिल्क डाल जी हूँ अगर आपके पास यह आए तो आप तू टेबलस्पूं जिन्नि एक्स्टै डाल सकते हूँ अब मैं इसमें 2 टेवल स्पॉन गी डालूंगी, गी की जगह आप बटर या ओल भी डाल सकते हो, 1 टेवल स्पॉन में फ्रेश क्रीम डाल रही हूं, आप क्रीम की जगह मलाई भी यूज कर सकते हो, 2 टेवल स्पॉन में मिल्क डाल रही हूं, हम मिक्स करने के बाद देखेंग 1 tablespoon chocolate shrimp, आप मैं इस mixer को अच्छे से mix करूँगी, यह हमारा बैटर थोड़ा गाड़ा है, इसमें मैं 2 tablespoon दूद और डालूँगी, और इसको आप और अच्छे से mix करूँगी, half teaspoon में इसमें vanilla essence डालूँगी, और इसको अच्छे से mix करेंगे, मग केक का बैटर हमारा बनके ready हो गया है, अब हम इसको मैग में डाल लेते हैं, अब मैंने मैग में गी डाल दिया है, इसको चारू और फैलाते हूं, यह हमारे मग भी तयार हो गया है, अब हम इसमें बैटर डालेंगे, मैंने कप में बैटर डाल लिया है, अब हम इसको अच्छे से ऐसे करेंगे बराबर, अब मैं इसके उपर चोकोचिफ डाल वही हूं, हमारे मग टैक कयार हो गए है, अब हम इसको बेट कर लेते हैं, मैंने ग्यास पर यह पतिला रख दिया है, पतिला में मैंने नमक डाला है, इसको मैंने पहले भी यूज किया हुआ है नमक को, अब मैं इसमें केक रखूंगी, पहले मैं इस तरह का स्टेंड रखूंगी, आपके पास जो भी स्टेंड है आप उसको रख सकते हूं, अब मैं यह अपने मक केक इसके अंदर रख रहे हूं, आप थोड़ा सावदानी से रखना क्यूंकि हमारा पतिला बहुत ज्यादा गरम होता है, अब मैं इसको 25 मिंट के लिए ढख के छोड़ देखूंगी, यह देखिए फैंस हमारा चोकलेट मक केक बनके तयार हो गया है, मैंने इसको गैस से उताग लिया था, इसको 57 मिंट रख दिया था ठंडा होने के लिए, अब हम इसको सजा लेते हैं, इसका कलर कितना अच्छा आया है, अब मैं इसके उपर चोकलेट सिर्फ से सजाऊंगी, यह देखिए दोस्तों, हमारा केक कितना बढ़िया लग रहा है, इतना अच्छे से फूल के उपर आया है, यह बहुत ही टेस्टी है खाने में भी, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा जब भी आप समन्द किया हो, तभी आप मक केक बनाएं आराम से और खाएं, अगर आपको चोपलेट मक केक पसंद आएं तो मेरी वीडियो को